गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम बात कर रहे होंगे HTML class और id attribute के बारे में। तो अगर आपने इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो यार आप इसको एक्सेस कर सकते हो। और चलिए शुरुआत करते हैं। तो कल आपने इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लिया होगा, है ना? हाँ, तो अगर आपने इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया होगा तो हो सकता है आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया हो, और वो क्वेश्चन क्या हो सकता है? देखिए, क्वेश्चन तो आपके दिमाग में बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है वो ये हो सकता है कि क्या आप कुछ ऐसा नहीं कर सकते कि जो आपकी इंट्रो वाली हेडिंग है इसका बैकग्राउंड कलर आपका रेड हो जाए, जो आपकी अबाउट वाली हेडिंग है इसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक हो जाए या ब्लू हो जाए, ठीक है, और जो आपकी कंक्लूजन वाली हेडिंग है इसका बैकग्राउंड कलर आपका येलो हो जाए। तो देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको लेकर जाऊँ tut twelve dot C S S के अंदर, तो जैसे ही हम एच वन लिखते थे तो ये क्या करता था, आपके सारे एलिमेंट्स को एक साथ टारगेट कर लेता था। मतलब जो भी एच वन एलिमेंट्स थे उन सबको इसने एक साथ टारगेट किया। लेकिन हम यहाँ पर क्या चाहते हैं कि हम अलग-अलग एच वन एलिमेंट्स को अलग-अलग तरह से टारगेट कर सके। देखिए, एक एग्जाम्पल दूँ मैं यहाँ पर, अब क्या एग्जाम्पल दे सकता हूँ मैं आपको। देखिए, जैसे कि आप स्कूल के अंदर होते हो तो आपको रोल नंबर्स प्रोवाइड करा दिए जाते हैं जिससे कि हम आपको अलग-अलग तरह से टारगेट कर सके। कहने के तो आप भी स्टूडेंट है और दूसरा बंदा भी स्टूडेंट है, लेकिन हम आपको अलग-अलग तरह से कैसे टारगेट करा सकते हैं, रोल नंबर्स की मदद से। भले ही आपका नेम भी सेम क्यों ना हो, तो हम आपको रोल नंबर असाइन करा देते हैं या कुछ आईडी असाइन करा देते हैं जिससे कि हम आपको अलग-अलग तरह से टारगेट कर सके कि roll number one, roll number two, है ना। तो हम यहाँ पर कुछ ऐसे ही इनको रोल नंबर या आईडी दे रहे होंगे जिससे कि हम इनको अलग-अलग तरह से टारगेट करा सके। तो देखिए, attributes तो आपको पता ही है क्या होते हैं, जो एडिशनल इंफॉर्मेशन या ज़्यादा जानकारी दे किसी भी एलिमेंट के बारे में। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, tut thirteen dot H T M L file बनाऊंगा और चलिए शुरुआत करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक एक्सक्लेमेशन मार्क लिखूंगा और यहाँ पर फिर क्या करूँगा, डॉक्यूमेंट को हटाऊंगा और यहाँ पर ट्यूटोरियल थर्टीन लिख देता हूँ, ठीक है, बिल्कुल सही। अभी एक सौ बत्तीसवें पर नहीं आए हैं, जल्द ही आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, देखिए एक हेडिंग डालता हूँ इंट्रोडक्शन, फिर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक और हेडिंग डालता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कैरेक्टर्स, ठीक है। मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, फिर एक अनऑर्डर्ड लिस्ट बना सकता हूँ, उसके अंदर कुछ लिस्ट आइटम्स डाल सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जोकर, यहाँ पर एलियन और यहाँ पर एंग्री बर्ड, ठीक है। तो मैं इस एल को छोटा नहीं कर रहा हूँ, मुझको ऐसे ही अच्छा लग रहा है ना। हाँ, तो फिर मैं यहाँ पर एक और हेडिंग डाल सकता हूँ जिसको हम रख सकते हैं कंक्लूजन। तो मैं यहाँ पर कुछ एक बेसिक सा लेआउट तैयार किया है ताकि मैं आपको समझा सकूँ। तो एक बार चल के देख लेते हैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक नया टैब बनाऊंगा, कंट्रोल प्लस टी दबाऊंगा और लोकल होस्ट पचपन सौ पोर्ट पर ले चलूँगा, फाइव फाइव जीरो जीरो। अगर आपको हिंदी में नहीं पता मैं क्या कहा, हो सकता है यार कुछ जिनको नहीं आता हो ऐसे समझे ना।
तो मैं ट्यूट थर्टीन पर यहाँ पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पर जूम इन कर रखा है ताकि आपको अच्छे से दिख सके। तो इंट्रोडक्शन, कैरेक्टर्स, यहाँ पर एक आपकी अनऑर्डर्ड लिस्ट और कंक्लूजन। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ, एक नई फाइल बनाऊँ tute thirteen dot C S S, tute thirteen dot C S S, ठीक है, और यहाँ पर मैं एच वन लिखूँ और फिर मैं क्या करूँ, यहाँ पर बैकग्राउंड कलर, देखिए मैं क्या लिखता हूँ यहाँ पर B A C O L O R, तो ये खुद सजेस्ट कर लेता है, ठीक है। तो मैं इसका बैकग्राउंड कलर यहाँ पर ग्रीन सेट करा देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा लाइट करूँगा क्योंकि मुझको लाइट पसंद है, ठीक है, बस इतना करा लेते हैं। तो देखिए होगा क्या, यहाँ पर अभी कुछ नहीं होगा क्योंकि हमने इसको लिंक नहीं कराया है और ये अंतर्यामी नहीं है कि इसको पता लग जाएगा कि हमको स्टाइलिंग कहाँ से उठानी है। तो मैं यहाँ पर करा देता हूँ ट्यूट थर्टीन डॉट CSS और इसको रिफ़्रेश कराते हैं तो देखते हैं। हाँ, तो अब आपका ये काम हो चुका है। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, इस एच वन को अलग से टारगेट करूँ, आपकी अगली हेडिंग को अलग से टारगेट करूँ, जैसे कि हम आपको स्कूल्स के अंदर टारगेट करते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक id attribute होता है आपका, ठीक है, अपने रोल नंबर की तरह आप इसको समझ सकते हो। तो हम लिख देंगे इसकी आईडी हेडिंग, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको कुछ आईडी दे देता हूँ, जैसे कि आप रोल नंबर्स प्रोवाइड कराते हैं, इसी टाइप से मैंने आपको आईडी दे दी कि तेरी आईडी हेडिंग है, तो जब भी मैं हेडिंग नाम से पुकारूँ तो मैं तुझको बुलाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको भी एक आईडी दे सकता हूँ, यहाँ पर ID is equal to character, ठीक है। इसको हम छोटा ही रखते हैं, सी एच ए आर लिख लेते हैं बस। और यहाँ पर मैं इसको भी एक आईडी दे सकता हूँ कि जब भी मैं तुझको C O N C L U S I N conclusion कहूँ तो मतलब मैं तुझको बुलाऊंगा, ठीक है। अब हमको इसको बुलाने के लिए सिंपली करना क्या होगा, मैं एच वन को यहाँ पर हटाऊंगा और आपको यहाँ पर एक हैश लगाना होगा और फिर उसका नाम, उस आईडी का नाम जिसको आपने असाइन किया हो। तो सपोज करिए मैं यहाँ पर हेडिंग को पुकारता हूँ और फिर आपको क्या करना है, जो भी प्रॉपर्टीज उससे रिलेटेड लिखनी है वो आप लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बैकग्राउंड कलर और मैं यहाँ पर रेड स्पेसिफाई करा देता हूँ एक बार। तो आप यहाँ पर देखोगे अभी इसका बैकग्राउंड कलर रेड हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पर आपके कैरेक्टर्स को पुकारूं तो देखिए मैंने यहाँ पर कैरेक्टर्स को पुकारा और मैं यहाँ पर लिखूंगा बैकग्राउंड कलर, तो शायद स्पेलिंग गलत होती हुई, बैकग्राउंड कलर मैं इसका यहाँ पर एक्वा करा देता हूँ, ठीक है। इसको हम रिफ्रेश करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो क्यों नहीं हुआ, हैशटैग केयर, तो आईडी मैंने यार सही दी है बिल्कुल, तो स्पेलिंग गलत तो नहीं है मेरी। इसको फिर से रिफ्रेश करके देखते हैं तो आ चुका है, है ना। तो कुछ इस टाइप से आप अलग-अलग एलिमेंट्स को टारगेट कर सकते हो आईडी की मदद से। लेकिन फिर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, आई होप आपके ये तो समझ में आ चुका होगा, आगे मैं तभी बढ़ूंगा, है ना, आ चुका होगा ना। करा क्या हमने यहाँ पर, जैसे कि आपको टारगेट करते हैं ना स्कूल के अंदर रोल नंबर्स की मदद से, हमने इनको कुछ आईडी दे दी और तब भी हम इन आईडी की मदद से इनको पुकारेंगे तो फिर इनको ही ये रिफर किया जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ यार, यहाँ पर अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर जोकर एलियन एंग्री बर्ड, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर एक और यहाँ पर हेडिंग वन डाल सकता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर लिख दूंगा चैप्टर्स, ठीक है, चैप्टर्स। हाँ, अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसके अंदर एक डिव बना लेता हूँ, ठीक है, डिव। हाँ, इसके अंदर मैं यहाँ पर एक और एच टू डाल लेते हैं, चलो एच टू, एच टू है ना, एच टू कर क्या रहा हूँ मैं, इसको नीचे करते हैं और एच टू मैं यहाँ पर लिख देता हूँ चैप्टर वन, चैप्टर वन, और यहाँ पर ऐसे ही चैप्टर टू और ऐसे ही चैप्टर थ्री, ठीक है। और मैं यहाँ पर एक एच टू और डालता हूँ, सपोज करिए मेरा कुछ भी एच टू है यहाँ पर, ठीक है, मान लेते हैं मेरी बहुत बड़ी वेबसाइट है और यहाँ पर ये एक एच टू और है, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ this is for testing purpose. तो अब मैं आपसे क्या कहता हूँ कि जो आपका अंदर वाले एच टू है, जो आपके इस वाले डिव के अंदर सारे एच टू है, उनको आपको इसका जो बैकग्राउंड कलर होने वाला है वो आपका ग्रीन होने वाला है, और जो ये एच टू है इसका बैकग्राउंड कलर आपका रेड होने वाला है। तो आप ऐसा कैसे कर सकते हो, मतलब आपको क्या करना है, यहाँ पर बहुत सारे एलिमेंट्स को एक साथ टारगेट करना है। तो जब भी आपका कुछ ऐसी सिचुएशन आए कि आपको बहुत सारे एलिमेंट्स को एक साथ टारगेट करना पड़ जाए तो आप उनको क्लास दे दीजिए, ठीक है। मैं कहूँगा कि आप इस क्लास से बिलोंग करते हो, जैसे कि यार आप स्कूल के अंदर क्लास इलेवन से बिलोंग करते हो और वहीं पर दूसरा बच्चा भी क्लास इलेवन से बिलोंग करता है, तो कुछ प्रॉपर्टीज़ आपके बीच में कॉमन होने वाली है। जैसे कि हम सेम क्लास टीचर की बात करें, है ना, सेम मैथ्स टीचर की बात करें, सेम बुक्स के बारे में बात करें, है ना, तो आपको कुछ सेम प्रॉपर्टीज़ वहाँ पर मिल चुकी है। और हम भी यहाँ पर यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आप इस क्लास से बिलोंग करते हो तो आपका बैकग्राउंड कलर ये होने वाला है। तो मैं कह देता हूँ यहाँ पर चैप्टर्स, ठीक है, चैप्टर्स, और फिर आपको जिसको भी किसी क्लास के अंदर डालना है उसको सेम क्लास दे देनी होगी, ठीक है, क्लास चैप्टर्स। और मैं यहाँ पर भी, वैसे मैं यहाँ पर क्या कर सकता था, ओल्ट की अपना होल्ड करता और तीनों जगह पर अपना माउस कर्सर ले जाता, चलो पर कोई बात नहीं, मुझको इतना अफसोस नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पर चैप्टर्स करूंगा और इनको टारगेट करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, एक डॉट ऑपरेटर लगाना है यहाँ पर और चैप्टर्स लिख देना है, मतलब क्लास का नाम। और फिर आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर मैं यहाँ पर कर देता हूँ ग्रीन, और वापस जाते हैं हम यहाँ पर देखते हैं, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो जो आपकी ये वाली एच टू थी इसका बैकग्राउंड कलर नहीं बदला, लेकिन इन तीनों का बदल चुका है।
है ना। तो कुछ इस टाइप से आप कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखने की बात यहाँ पर यह है कि आईडी आपकी यूनिक होती है। हाँ, आप ऐसा कुछ कर सकते हो कि इसको भी सेम आईडी दे दो, लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूँगा, आपसे ऐसा रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि यार स्कूल के अंदर भी अगर आप ऐसा करने लगे कि इसको भी सेम रोल नंबर दे रहे हो और उसको भी सेम रोल नंबर दे रहे हो, तो देख सकते हो आप क्या हो सकता है। इसलिए आपको अलग-अलग आईडी देनी चाहिए, आईडी आपकी यूनिक होनी चाहिए, ये आपको कोई एरर शो नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन आपके वेब पेज को अफेक्ट कर सकता है। इसलिए अगर आपको एक साथ बहुत सारे एलिमेंट्स को टारगेट करना हो तो आप क्लासेस का यूज़ करो, और किसी एक एलिमेंट को टारगेट करना हो तो आईडी का यूज़ करो। और आप ऐसे मल्टीपल क्लासेस दे सकते हो। जैसे कि मैं क्या करूं, यहाँ पर एक और क्लास बना दूं कि भाई ये है मेरा स्मॉल, ठीक है, मैं एक स्मॉल नाम से यहाँ पर एक क्लास बना दूं, ठीक है, और इसके अंदर जाऊं मैं यहाँ पर डॉट स्मॉल लिखूं और इसके अंदर मैं क्या कर सकता हूं, मैं फ़ॉन्ट साइज को यहाँ पर चेंज कर सकता हूं, ठीक है, फ़ॉन्ट साइज, और मैं यहाँ पर करा दूं जैसे कि five pixels, just for showing you something. तो मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो हो जाए रिफ्रेश, तो देख सकते हो आप इसका कितना छोटा फ़ॉन्ट साइज हो चुका है। तो इस टाइप से आप कुछ अपनी क्लासेस बना सकते हो और जिसको भी आपको यूज़ करना हो उसके अंदर आप स्पेसिफाई करा सकते हो, ठीक है। एक और बात मैं आपको यहाँ पर बताऊं, बहुत सारी वेबसाइट्स के अंदर यार होता क्या है, जैसे कि मैं यहाँ पर एक लिंक टैग ऐड कराऊं और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ go to chapter one, go to chapter one, ठीक है, मैंने कुछ ऐसा लिखा। तो कुछ वेबसाइट्स के अंदर होता क्या है, जैसे ही मैं उस गो टू चैप्टर वन पर क्लिक करूंगा तो वो आपको इसी वेब पेज के अंदर कहीं नीचे ले जाकर चैप्टर वन पर पहुंचा देगी। तो मैं क्या चाहता हूं, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूं ना तो जो ये चैप्टर वन है मैं यहाँ पर पहुंच जाऊं। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर कुछ सबसे पहले तो मैं चैप्टर वन को चैप्टर टू में बदलूंगा, ठीक है, अभी पता लग जाएगा आपको मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। चैप्टर टू में बदलूंगा और यहाँ पर मैं कुछ पैराग्राफ ऐड करूंगा ताकि ये थोड़ा सा मैं इसको नीचे को स्क्रॉल करवा पाऊँ। लोरेम फिफ्टी मैं यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है। चैप्टर टू के अंदर भी मैं यहाँ पर लोरेम फिफ्टी लिखूंगा, लोरेम फिफ्टी, बस अब ठीक है। तो अगर आपको किसी भी, अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर जगह पर ले जाना है अपने वेब पेज पर, जैसे ही किसी लिंक पर क्लिक करें तो आपको सिंपली यहाँ पर हैश लगाना होगा और उस एलिमेंट की आईडी का नाम लिख देना होगा जहां तक आपको उसको पहुंचाना है। तो सपोज करिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ चैप्टर टू, सी एच टू, बस मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। और मुझको कहाँ पर पहुंचाना है इस चैप्टर टू को, तो मुझको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसको एक आईडी एट्रीब्यूट भी देना पड़ेगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा सी एच टू। तो आपको सिंपली क्या करना है, लिंक्स के अंदर एक हैश लगाना है और फिर उसका जो भी आईडी का नाम है वो स्पेसिफाई करा देना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसको रिफ्रेश करूँगा और इस पर क्लिक करूँगा गो टू चैप्टर टू, तो आप देख सकते हो चैप्टर टू पर ये मुझको ले जाता है, है ना। उस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, ये चैप्टर टू पर मुझको ले जा रहा है। तो यार यही होती है आपकी क्लासेस और आईडीज़, और मैंने आपको एक डेली लाइफ के एग्जाम्पल की मदद से भी समझाने की कोशिश करी। आई होप आपके समझ में आ चुका होगा। और इसका फ़ॉन्ट साइज़ यार आप चेंज कर लेना, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। कोई डाउट्स हो तो कमेंट करो या इंस्टा पर आप मुझसे पूछ सकते हो।